कैसे हैं आप सभी मैं तुशार स्टडी रंबल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आज कई जो हमारा सेशन होगा एक प्रैक्टिस सेशन होगा जिसमें ट्रिग्नोमेट्री के बहुत ही अच्छे और कुछ बहुत इंपोर्टेंट सवालों को कवर करेंगे और देखे सारे सवाल बहुत ही अच्छे आप लुकुल एक्जाम औरिंटिट है तो काफी हाई चांस नहीं है कि आपके आने वाले एक्जाम में आपको यहां से कोश्चन देखने को मिलें अगर यह कोश्चन नहीं होंगे तो आपको इनसे मिलते जोलते हैं इसके बेसिस आ आपको मैं यह भी सिखा हुआ कि आप कैसे ट्रिग्नोमेट्री कोश्चन वैल्यू पूट अप कर सकते हैं क्योंकि वह जबान नहीं दा कि आपको थीटा इस इको जीडियो रखे वैल्यू पूट करके आंसर निकाले अब आपको अलग तरीके से एक नए तरीके से वैल्यू करने हैं टैन थीटा की अब देखिए आप कैसे करेंगे इस कोश्चन को क्या वैल्यू पूट करेंगी थीटा की करके देखिए बहुत मुश्किल हो जाएगी आपके लिए अगर आप यह सोच रहें कि आप साइन थीटा को इस ब्रैकेट के अंदर मल्टिप्लाइ कर देंग की वैल्यू नहीं निकल सकते यह बात कंफर्म है ठीक है जैसे एक्स प्लस वाई आपका 7 के बराबर है अगर आप से आंसे एक्स और वाई की वैल्यू पूछू आप बता पाएंगे अगर मैं एक्स बने ताब बोलेंगे वाई सर सिक्स हो जाएगा अगर मैं बच्छो एक् इक्स वैल्यू नहीं है एक्स अगर कुछ रखेंगे तो वाई उसके धोल्टिंग वेल्यू अपनी देगही देगा बात क्लियर है यानि एक क्विशन है और दो वैरेबल्स की वैल्यू नहीं नहीं कल सकती लेकिन अगर मेरे पास दो एक्क्वेशन हो ठीक है और दो ही वैर तो क्या अब भी आप यह बात बोलेंगे अगर आप इन दोनों को एड़ करेंगे तो आप देखे तो आएगा सब्सक्राइब करेंगे तो थी आएगा बात क्लियर है तो यानिए आप यह समझे कि अगर मैं दो वैरेबल हो जाते हैं तो मुझे उन दोनों वैरेबल की निकालने के लिए उतनी जरूरत पड़ेगी अगर एक एक वैरेबल है तो मैं एक वैरेबल को कुछ भी अपने मन से मानूंगा और उस सिस्टम में पूट करूंगा एक्क्वेशन के तो सेकंड वैरेबल की वैल्यू अपने आप आ जाएगी और सैटिस्वाइग क तो इसका मतलब यह हुआ कि जो एंगल है यह हर एक वैरेबल पर सैटिस्वाइग करेंगा से question को ठीक है अब देखें यहां पर ए देखें यह भी तेक variable है तो यहां से आप क्या समझे कि देखो एक ही question है पूरी और दो variable है एक मेरा variable क्या है ए है ठीक है यानि कुछ भी हो सकता है 1 2 3 4 और 1 मेरे पास variable है थीटा अब चाहिए तो मैं a put करूँ है थीटा अब देखें थी to 45 पर आ भी जाता है पर फिर a कैसे निकालेंगे a की value कैसे आएगी तो मैं कहूंगा आपसे कि आप थीटा पूट ना करके a को put करें अब a को भी क्या put करें बहुत ही देखें कि smartly हम value put करेंगे a को हम कुछ इस तरीके का put करेंगे कि यहां पर मेरा कोई जो एक term है या तो य a को minus 2 करें तो यह तर्म 0 बन जाएगा और यहां पर क्या हो जाएगा आपका यह देखें मैं प्लिक दियो तो पूरा मैंने a को minus 2 किया तो minus 2 plus 2 फिर यह आगे sin theta ठीक है फिर दन देखें प्लस फिर देखें आगे bracket 2 इंटू में 2 करेंगे minus 4 लिख रहा हूं minus 1 ओके देन आग भूल गया मैं cos theta minus 5 cos theta बराबर minus 3 बात कर रहे अब देखें मैनस से मैनस कट जाएगा यह negative से negative कट गया cos theta है से आपको कितना आ गया यह आ गया आपको 3 by 5 अब जाएक यहां चाहिए तो maximum बच्चे करी पहेंगे आप जी कॉस्टीट आपको 3 by 5 आ गया अप कॉस्टीट होता है कि यह था आपका बेस अपन में है आप देखिए यहां से आपका perpendicular कितना रहा है 4 आ रहा है बचेन निकालना है 10 गालना है तो 10 गोट में में बेस होता है परपेंडिकल नकाल आपको 4 निकाला है मेरा बेस कितना है 3 है तो 4 by 3 है को मिने आप पर आंसर हो जाएगा नहीं चलते हो next question देखते हैं so next question है आपका 1 plus 10 theta into 1 plus 10 4 theta आपका 2 के बराबर है आपको value बताने theta की क्या होगी आपको theta ही find करें आप देखें ये question कैसे होगा बहुत अरसान question है और बिल्कुल कह सकते हैं identity based question है formula based question है देखें फटावर से आपको solution देता होगा यहां से आपका alpha plus beta होता है ने आपका 45 degree के बराबर होगा अब यहां पर दीखें है अगर आप theta को क्या माला लेते हैं पमकर में हैं कितने इसी में इते में पह्या होगे टीक है कोई था त्थीक है ज्यानी present आप यहां पर आंसर option है यह option number 3 है आपका 5 by 20 रेटेंस ठीक है समझ वहाँ है हमने क्या किया है हमने क्यों एक identity का यूज किया है जो कि यह 1 प्लस 10 alpha इंटेव 1 प्लस 10 बीटा कर 2 के बरावर आ जाता है तो आपको वैल्फा प्लस बीटा में रहा 45 डीक्री के बरावर होता है ठीक है चले आगे चलते हैं नेक्स्ट कोशन देखते हैं नेक्स्ट कोशन भी बहुत अच्छा है देखिए सवाल को जैसा कि मैंने आपको सिखाया पहले कोश्चन में कि अगर आपके पास एक्वेशन कम है वैरेबल जाद है तो किसी वैरेबल को और तीन में पास वैरेबल हैं और मुझे वैरेबल के निकालने में स्क्राइब प्रस टू एन भाई एम की ठीक है क्या मुझे थीटा के वार्यों कुछ जैनि जो ए है यानि जहां पर एंगल कुछ दे रखा कि यह मेरा तब बताएं पहलेक्षण क्या हो जाएगी आप बोलेंगे जीरो पूट करते ही आपसर साइन यह है यह 0 हो जाएगा पूरा टम्यों हो जाएगा थीक है विए अगर कॉछ जीरो की वाल्यू कितने होते है यह भूती है और यह बरुब्रहबर हो जाएग आपका एम के यानि यहां तक कोई डाउट तो नहीं है यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है ठीक है अब second equation पर नजर मारते हैं second equation यह आपके यह देखे क्या हो जाएगी अगर a zero put करूँगा तो power cube से क्या फ्राइक पड़ता है तो zero हो जाएगा फिर plus 1 प्लस की वह यहां पर जीरो पूट करेंगे एक को तो मेरा N ही आपन वहली का यह तरह स्कोई प्ल आप वह करें के सब्सक्cely आपका जाएगा वात क्लिए का क्या ईया आ gefल्गरा मैं देखा वर्य मेंकोई यह कोई एक ऐसी चीज भी जिससे मेरा कुछ टर्म बन जाए तो मैं ऩुछ तो मैंने देख्थ वहुआ अगर एंगल को में जडिरो पूट करूँगा- तो इसने हमने क्या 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 एंगल को जिरो पूट किया जिससे हमारे क्या होगी जिससे हमारे क्या है और इसका आपका अंसर क्या गया option number 4 3 आपका इसका answer आगे ठीक है चले बागे चलते हैं next question देखते हैं next question है आपका x is equal to sec theta minus 10 theta y is equal to cos theta plus cot theta then find करने आपको value x minus 1 into y plus 1 की अब देखिए हो सकता है आपको इस सवाल आसान लगे अब आपको अच्छा लग रहा है तो इसको like कर दो share कर दो दोस्तों पर ठीक है इस question को आप कैसे करेंगे आप यहाँ पर देखिए आप अगे जाए दो इक विएक वाला ट्राइंगल बना लूँगा और सबसे बेसीड ट्रिपलेट का 345 ठीक है आपको थाओगा 345 ठीक है जैसा ट्रिपलेट है यहाँ पर पर अपनेट के बीच की जीरो से ऐसा कुछ दीटा की हर एक वैल्यूपर सारी चीज़े वैरिफाई होगी होगी तो उसी बेसी पर मैंने क्या कि ट्राइंगल बना लिए क्योंकि कोई भी ट्रिपलेट हो हाप पर कुछ ना कुछ एंगल तो बन रहा होगा तो मैंने इसी बेस प अब की आपकी दिखिए एक सब्सक्राइब कि तो जाएगा आपका परपेंडिकुलर अपन इक वाइश होता है यानि फाइप फॉर हो जाएगा फिर टेंटीट अब जीक है अब कितना हो जाएगा तेकिए यह जो निकाल लिए यह जो हो जाएगा तेकिए वाइब को अब क्या हो जाएगा आपका बताई हे जल्दी बोले है यार कुस्तो बोला करो आप तो भोलते ही नहीं हो ठीक है अब याशना करेंगे तो कितना जाएगा ठीक जल्दी बोलिए कितना रहें बात क्ली का अपका 1-1-1-1-1-5-1 जल्दी बोलें कितना आएगा मैनस आप आजाएगा मैनस हाफ फूर करेंगे तो इस आपका आजाएगा कहां आपका अपसे नुम्बर 1-2-1-2-2-1-1-1-2-2-2-1-2-1-2-1-1-2-1-2-1-2-1-2-1-1-1-2-2-1-2-1-2-1-1-1-2-1-2-2-2-1-1-1-2-1-1-2-1-2- स्क्वार गामा अपॉन में 10 एलफा इंटो 10 बीटा की अब देखिए यहाँ पर कैसे करेंगे तीन-तीन एंगल है एलफा भी है बीटा भी है गामा भी है किस एंगल हो क्या पूट करेंगे आप तो देखिए जैसा कि मैं आपको पहले है तो अगर आप देखें कि अलफा यहाँ पर बीटा के बराबर है ठीक है तो देखिए अगर आप अलफा बीटा के बराबर करेंगे तो देखिए उपर क्यों जाएगा अब यहां से मेरा साइटन बराबर आजाएगा साइं स्क्वेड एलफा के यहां तक समझ में आगया अब देखें यहां से क्या बढ़ाइब करेंगे कि电 reports करेंगे यानि नीचे भी क्या हो जाएगा 10 स्क्वाइर गाम हो जाएगा बीटा भी गामा के रावर है इंटु में आपका क्या हो जाएगा गामा हो जाएगा अब देखें इस तरीके से आप को पूट कर सकते हैं चुट्कियों में धेर अगर आपको वैल लीव पूट करने का पता है अब व करने हैं ठीक है बागे चलते हैं नेक्स्ट कोशन देखते हैं सब्सक्राइब के नगल को अगर्गी विजब्स में यहां पर लॉट करें यहां पाप 55 रख सकते हैं ऑब यहां पर नहीं रख सकते हैं बड़ी दिक्कत होगी आपको तो देखिए कैसे करेंग इस तवाल को मै क्या बन जाए लेकिन अब सवाल यह आता है कि आपका 0 बनना शुरू हो जाए या फिर टम्स कैंसिल आउट होने शुरू हो जाए क्या आपको क्या पूट करना चाहिए जो मैक्सिम टाइम आया हुआ है मैक्सिम टाइम आया हुआ जिसे दिखिए य सेफिर रस एक फीद दो फेरा रहा है एक इसे कि देखिए दो तीन चार चार बर यहां तो trabalhar में मैं मैं क Ezra' को प्ट ऋंगा पूट प्सक्राइब ही है प्रडोगे यह सब चन्ynगितिकर जर्ट अग्युल तो फ्करना करना इता है फ्करत देखिए सब्सक्राइब यहां पर देखिए साइन वाई प्लस साइन वाई फ्लस टू साइन वाई देखिए कितना असान होगे सवाल बस जैड को पुट करते ही अपन और यह जो कुशन थाना आपका क्या हो जाएगा, फिर नीचे की हो जाएगा, प्लस, साइन, 2 साइन, 2 साइन, आप एक स, अप देखे, एक, दो, 3, 4, उपर करना, 4 साइन, 4 से उपर कट गया, साइन, आपनमे क्या जाएगा, आपका साइन, एक साइन, आपका, सवाल को चुट क्यों में डिर कर दिया और कैसे करेंगे सवाल का बताइए ज़रा मेरे को बहुत देशा सवाल है दो मैचट बताऊंगो इस सवाल को करने के और देखिए फॉर्मला बेस सवाल है और यह भी आपका अगर आपको यह याद होता है तो आप बहुत इस सवाल को कर पाते हैं अब आप इस वैल्ली को पूट करके देखिए एक बार दर पूट करिए क्या हो जाएगा आपका देखिए टू साइन फॉर्टि यह रखा है यानि में इसको कॉस ए माइनस भी माइनस कॉस ए प्लस बी की फॉर्मल लिख सकता हूं लिख सकता हूं तो आप देखिए जब 40 से 50 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा कॉस 10 हो जाएगा ठीक है फिर क्या लिख सकते हैं साइन 10 अपॉन में कॉस 10 यहां तक बात करें कोई डाउड तो नहीं है यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है अब देखिए उपर क्या बनेगा है यहां पर कॉस्ट 10 डिगरे और कॉस 90 डिगरे कैसे करेंगे आप इस सवाल को बताई आगे तर सोचके कुछ तो बोली है यार आप तो कुछ बोली नीचे तो देखिए कैसे करेंगे देखिए कॉस 90 तो आपको 0 ही हो गया यह बच्चा के उपर कॉस्ट 10 ठीक है अब यहां पर देखिए नीचे कॉस 80 लिखा है इसको क्या लिख सकते है कॉस 90 माइनस 10 यह नहीं साइन 10 हो जाएगा यह थीक है और यहां पर कॉस्टिंटिं यहां बताता ओं बच्चों को या रहता है तो भी नहीं एप यह दिखाएंगे सवाल को पहला इसे लिख ली यह में कॉस्क्रीन यह नहीं ठीक है तो इसको मैं रब कर दो पर दूसरी स्क्रीन ले लेते हैं तो फ्रेश राइट पर हमारा फ्रेश-फ्रेश कोश्चन आचुका है देखिए अब मैसे नमबर 2 से कैसे करेंगा है सेकिंड फ्र्मॉला क्या हो सकता है जो हमारा साइन टूसाइन फॉर्टी डिग्री लिखा है नहां तक तो कोई दिक्कत ह है नन्हीं हाउ, यह नहीं समझ हुआ हो, तो से कहा है, ऑफट के यह क। prereвाढ़ की साइन करिए अब देखे 2sin 40 और कॉस्ट इवस्टी लिखा इसको क्या लिख सकते हैं क्योंकि साइन 2 की होता है बताए यह वहां पर क्वार्टी डिगरी तो कितना बन जाएगा यहाँ भी या ओन जाएगा देखिए के डिग्री बात क्लिए रहे नीचिस को भी कंवर्ट कर लीजिए कॉष्ट मैं अब देखिए अगर आप इसको चेंज करेंगे तो जाए आपको हो जाएगा कॉट 10-10 degree यानि यह कितना हो जाएगा आपका बन आपका यहां पर आंसर बन जाएगा ठीक है तो आपको यह वाला युज करिए यह पहले वाला यूज करिए आपका अंसर बन ही आएगा ठीक है अगे चलते हो next question लेखते है है series based question है आज की को कषयों हैya को कफी चैके आपको इसे भी करके बहुत मज़ा है ग देखन कया है sin square 5 degree sin square 10 degrees पिर आ पीकिन प्रयोंटी डीग वर से चलते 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 यहांब आपका last समय है science 85 degree cms बनेंगे उस तरह कि और बनेंगे तो टर्फ ये यंगल से लग कर लेंगे जिनके पसके नहीं बन सकते से आप ने दो निकालें तो बचे कितना भी 16 टम्स बचेंगे उनको एक उसमें लिख लेते हैं ब्रैकेट पर बचेगा आपका साइन स्कॐर इसकॉर इसकी बचेगा प्लस एकशी से विख जायेंगे अ बनाने हो मुझे अगर पेर्स बनाने हो तो मेरे 8 बन सकते हैं ठीक है अब देखते हैं कैसे कैसे में बना में देखिए यहां तब 5 degree को convert करने cost में अफिर आप जानते हैं कि मैं 85 को क्या लिख सकता हूं 90-5 degree है तो आप क्या हो जाएक तो आपको है टो तो डेंगे यह अरश जाएगा यह घंच रिखिंगे और इसको लिखेंगे घ्र थे तो यहांट प्लस वन नाइन और प्लस हाफ करेंगे तो क्या नौ सभी एक प्टाइगा ढ़गा ठीक है तो यह था मारा आज का कमेट करता हूँ कि आज के questions काफी अच्छे लगेंगे solutions काफी पसंद आये होंगे और जो मैं तरीका बता है value putting का ये भी काफी पसंद आया होगा समझ में आया होगा अगर आप चांते कि मैं इस तरह से और सेक्शन लूँ तो आप comment section में लिख सकते हैं और अगर आपको सेक्शन पसंद आया तो इसको like करें शेर करें दोस्तों के साथ maximum जितना हो सकता है ताकि उनको भी फाइदा पहुंचन चीज़ होगा और अगर चैनल पर पहली बार आ रहे तो सब्सक्राइब जरू करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाए चले बाबाई टेक कर अपने एकसाम की तरी करते रही है बाबाई